आज हम बनाएंगे स्प्राउट सैलेड। मैंने यहाँ पर हरे मूंग को पहले अंकुरित कर लिया है और उसके बाद इसे गर्म पानी से एक बार निकाल लिया है। आप चाहें तो प्रेशर कुकर में एक सीटी ले सकते हैं। अब हम इसमें डालेंगे एक छोटा चम्मच नमक, एक छोटा चम्मच लाल मिर्च पाउडर, एक छोटा चम्मच जीरा पाउडर। एक बार इनको अच्छे से मिक्स कर लेंगे हम। इस तरीके से इसको अच्छे से मिक्स कर लेना है। अब हम इसमें डालेंगे 1/4 कप बारीक कटा टमाटर, 1/4 कप बारीक कटा प्याज और 1/4 कप बारीक कटा खीरा, 1/4 कप बारीक कटा गाजर, इसके साथ ही 1/4 कप बारीक कटा चुकंदर। लास्ट में हम इसमें डालेंगे हरा धनिया और एक छोटा चम्मच चाट मसाला। इसकी जगह आप अमचूर भी ले सकते हैं। अब हम इसमें डालेंगे नींबू का रस। मैंने यहाँ पर एक नींबू का रस लिया है। अब हम इसको अच्छे से मिक्स कर लेंगे। मूंग को अंकुरित करने के लिए इसे रात भर भिगोकर रखें और सुबह इसका पानी निकालकर इसे गर्म जगह पर रख दें या फिर कॉटन के कपड़े में लपेट के रख दें। ये अच्छे से मिक्स हो गया है, हमारा सैलेड तैयार है। इसको सर्व करते हैं। आप इसे ब्रेकफास्ट में भी खा सकते हैं या फिर लंच में भी ले सकते हैं। ये एक healthy tasty weight loss recipe है, इसे ज़रूर ट्राई करें।